हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Right with Prem YouTube channel में आपका स्वागत। फ्रेंड्स, आपको मैं आज 3D text बनाना बताऊंगा जिससे आप एडिट कर सकते हैं और बिल्कुल शानदार होगा। आ, मैं आपको यहाँ पर एक पीएचडी जो मैंने बना रखी है उसको मैं ओपन करता हूँ। ये एक पीएचडी मैंने बना रखी है आ, जिसको मैं ओपन कर रहा हूँ। जैसे आप देख सकते हैं ये एक पीएचडी है और 3D में नाम लिखा है मैंने। इसको एडिट भी हम कर सकते हैं। जैसे ये एक नाम लिखा हुआ है, स्मार्ट ऑब्जेक्ट के रूप में इसको बनाया है। जैसे ये नाम है, यहाँ पर आप कोई भी सा भी नाम एडिट कर सकते हैं। आ, जिस प्रकार से ये photoshop hindi लिखा हुआ है आ, और उसी को हम चेंज करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए और उसके बाद इसको कट करना शुरू कर दीजिए। यहाँ पर कोई भी नाम लिख सकते हैं आप। जैसे मैं अपने चैनल का नाम लिख रहा हूँ, आ, मैंने अपने चैनल का नाम लिख लिया। आ, मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और आप इसे किसी भी फॉन्ट में लिख सकते हैं। आ, बिल्कुल शानदार हैं और बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं ये हो गया। अब मैं यहाँ पर इसको कंट्रोल एस करूँगा, यानी कि सेव करूँगा, ये सेव हो जाएगा। और आप देखेंगे कि जहाँ हमने वो नाम लिखा था उसको कट करेंगे, देखेंगे ये Right Withprem आ गया। ठीक है, आप जो चाहे नाम में इसे बदल सकते हैं। अब खुद इसे किस प्रकार से बनाएंगे वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। आ, इसमें आप हैप्पी वेडिंग भी लिख सकते हैं, यानी कि जो आप चाहे वो लिख सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और ये डायलॉग बॉक्स आएगा, ओके, और वहाँ आ जाएंगे और यहाँ पर वापस क्लिक करेंगे और इसको एडिट कर लेंगे। जैसे मैंने हैप्पी वेडिंग लिख लिया। आ, अब आप देख सकते हैं कि ये नाम यहाँ पर हमने लिख लिया है। मैं इसे कंट्रोल एस करूँगा या फिर यहाँ से काट कट करेंगे और यहाँ पर यस कर लेंगे तो ये प्रोसेस कर लेगा, अपने आप को सेव कर लेगा स्मार्ट ऑब्जेक्ट के रूप में। और यहाँ पर जो है नाम है जो ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। ये आप शादी की किसी भी एल्बम या अपने किसी भी रूप में जो भी आप कुछ बनाना चाहते हैं वहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल आसान है। इसे बनाएंगे कैसे मैं आपको बताऊंगा। तो हम चलिए शुरू करते हैं। अब हम क्या करेंगे, फाइल में जाएंगे और यहाँ से कोई भी एक न्यू फाइल लेंगे जिसके ऊपर हमें नाम लिखना है। तो कोई सा भी आप मतलब फाइल किसी भी साइज़ का ले सकते हैं, जैसा आपको सूट करता है वैसे। मैं यहाँ पर जो फाइल थी एट टेन की वही ले ले ली है। और सबसे पहले फ्रेंड्स क्या करेंगे, इस पर हम कोई ये गाइडेंस फिल कर देंगे। तो इसलिए यहाँ पर एक निशान है क्रिएट न्यू एडजस्टमेंट लेयर, यहाँ से एडजस्टमेंट करेंगे और गाइडेंस इस पर यूज कर लेंगे और यहाँ से ब्लैक कलर चुन लेंगे और यहाँ से हम कलर चेंज करना चाहे तो इसके कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा ब्लू कलर कर लेता हूँ। आप कोई सा भी कलर दे सकते हैं, कलर का उसमें कोई नहीं है कि ऐसा वैसा, आप जो चाहे वो कलर दे सकते हैं। मैं मैं अपने हिसाब से दे रहा हूँ, तो मैंने ये कलर दे दिया, ठीक है। अब फ्रेंड्स क्या करना है, आ, सबसे पहले हमको नाम लिखना है। तो हम यहाँ पर आप देखेंगे टाइपिंग टूल है टी, टी प्रेस करेंगे या फिर कंप्यूटर से भी टी प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड से, ठीक है। यहाँ पर हमने क्लिक किया और हम इसकी साइज़ बहत्तर कर लेते हैं। आप अपने साइज़ अपने हिसाब से कर, कर सकते हैं। अब फॉन्ट कोई सा भी आप हिंदी इंग्लिश जो भी आप रखना चाहे वो रख सकते हैं। आ, मैं यही फॉन्ट रख रहा हूँ और इस बार मैं कुछ अलग से नाम दे देता हूँ। चलो मैं अपने चलो मैंने अपने देश का नाम दे दिया। हम इसे कितनी भी बार जो जैसा चाहे वैसे चेंज कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स ये करने के बाद में क्या करना है, आ, मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको बताता हूँ। जो गाइडेंट हमने ये लिया था यहाँ पर ये अलग दिख रहा है, तो आप क्या करें बैकग्राउंड के साथ मर्ज कर लीजिए इसको, कंट्रोल ई, तो आपको ज़्यादा लेयर नहीं दिखेगी। अब हम क्या करेंगे, हम टाइपिंग पर क्लिक करेंगे और इस पर क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम उसमें कुछ कलर दे देना चाहते हैं। तो यहाँ जाएंगे न्यू एडजस्टमेंट लेयर और गाइडेंट, ठीक है। अब आप इसमें कुछ भी कलर दे सकते हैं, जैसे आपकी चॉइस है वैसे आप दे सकते हैं, एक दो तीन, आ, मैं मल्टी कलर भी दे सकते हैं आप, यानी जो आप चाहे वो कलर दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मैं ये कलर ले लेता हूँ, ठीक है। ओके कर दिया, इसको भी ओके कर दिया। अब फ्रेंड्स क्या करना है, हम इसको इसकी क्लिपिंग मास्क करनी है, तो अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करेंगे तो ये मास्किंग हो जाएगी इसकी। आ, उसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है टाइपिंग पर, जहाँ I love India लिखा हुआ है, यहाँ जाइए और कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। या फिर आप लेयर में जाएंगे, स्मार्ट ऑब्जेक्ट और कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, कहीं से भी कर सकते हैं, दोनों जगह ये अवेलेबल है। ये हो गया। और फ्रेंड्स क्या करेंगे, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो ये नाम जो है यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और सिर्फ आप स्ट्रोक लगा दीजिए, एक लाइट एडिटिंग हो जाएगी इसमें और कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। और इसको बाद में आप इसे ओके कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर आपको कलर चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, जैसा कि मैंने किया था, गाइडेंट पे गया था और यहाँ पर मैंने मल्टी कलर जो थे उसको सेलेक्ट कर लिया था, ठीक है। और ओके हो गया। इसके बाद में कुछ नहीं करना है, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर यस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आ गए हम।
अब फ्रेंड्स क्या करना है हमको यहाँ पर, सबसे पहले तो हमें इनको क्या करना है, कंट्रोल जे करना है। कंट्रोल जे किया और उसके बाद में आप कीबोर्ड से जो एरो की है उसको प्रेस करना। मैं आपको बताता हूँ कि कीबोर्ड से यहाँ पर चार एरो की एक ऊपर जाती हैं, एक साइड में इधर और एक साइड में इधर और एक नीचे। आपको क्या करना है, एक इधर वाली और एक ऊपर वाली की को प्रेस करना है और साथ में आपको अल्ट प्रेस रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा कैप लॉक ऑन है, मैं उसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद में मैं अल्ट प्रेस करूँगा और ये दोनों की, ये वाली और ये वाली प्रेस करूँगा, ठीक है। तो मैं photoshop को सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले। अल्ट प्रेस किया मैंने और इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ, ठीक है, दोनों को आराम से। ये मैं तब तक करता रहूँगा जब तक मुझे ये चाहिए, ठीक है। दोनों को बारी बारी करते रहिए, अल्ट आपका प्रेस किया हुआ रहना चाहिए, ठीक है। और इस प्रकार से आप इसे कर सकते हैं, जितनी चाहे उतनी आप कर सकते हैं। अभी ये प्रोसेसिंग हो रही है, कितनी लेयर बनती है मुझे भी नहीं पता है, हम बाद में इसे देखेंगे ये लेयर कितनी बनती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुल थर्टी थ्री जो है वो लेयर इसकी बन चुकी है, आप देख सकते हैं, ठीक है। ये सबसे फर्स्ट वाली है जिसके ऊपर हमने गाइडेंट फिल किया है और इस लेयर तक ये दोनों ऊपर वाली जो लेयर है, गाइडेंट वाली, ये वाली और ये वाली, इन दोनों को हमें छोड़ देना है और उसके नीचे से जो लेयर है ये वाली तीसरे नंबर, ऊपर से नीचे तीसरे नंबर की लेयर को सेलेक्ट करना है और यहाँ से आप नीचे आ जाइए और यहाँ पर फर्स्ट जो है शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये सारी की सारी सेलेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर हमको बैकग्राउंड को छोड़ना है, सबसे ऊपर गाइडेंट और ये जो एक लेयर जो है थर्टी थ्री नंबर उसको छोड़ना है। बाकी को हमको सबको सेलेक्ट करना है। अगर आप photoshop सेवन में कर रहे हैं तो यहाँ से आप सबको एक एक बारी बारी करके चेंज से लिंक कर दीजिए, ठीक है। अब फ्रेंड्स क्या करना है, लेयर में जाना है, न्यू लेयर में, और यहाँ पर ग्रुप लेयर है। अगर आप photoshop सेवन में कर रहे हैं तो वहाँ सेट फ्रॉम लेयर होगा, ठीक है। यहाँ से कर देंगे और ओके कर देंगे, हो गया। अब हमारे हमारे को इसकी ज़रूरत नहीं है, हम इसको हटा देते हैं। ये जो आप बना लिए बस यही आपका इमेज है। और इस प्रकार से आप कोई सा भी आ, मतलब इफ़ेक्ट जो है वो बना सकते हैं। यहाँ पर मेरा एक बार गलत प्रेस हो गया था, उसकी वजह से ये धारी जो आपको दिख रही है, ठीक है, वरना आपके ऐसा नहीं होगा। तो इस प्रकार से आप कलर फील कर सकते हैं इसमें। अब आप देखते हैं कि अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, इस प्रकार से डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। हम इसको ओके करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको क्या कर रहा हूँ, ये स्ट्रोक लिखा हुआ है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ आउटसाइड है उसको मैं इनसाइड कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं ओके कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ से कट करूँगा और यहाँ पर ये डायलॉग बॉक्स आएगा, यहाँ पर मैं यस करूँगा तो ये प्रोसेसिंग हो जाएगा। देखते हैं क्या इफ़ेक्ट आता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल जो है इसका इफ़ेक्ट जो है वो आ चुका है, बहुत शानदार है। अगर आपको एक दो लेयर कुछ अलग दिख रही है तो आप सेट कर सकते हैं इसको, जैसे ये मैंने सेट कर लिया, ठीक है।
तो इस प्रकार से आप जो है इमेज बना सकते हैं। और यहाँ पर मैं एक चीज़ और इसमें फील करना चाहता हूँ जो कि ऊपर वाला नाम है। यहाँ पर मैं एफएक्स में जाऊँगा और यहाँ पर मैं इनर शैडो दूंगा इसे, ताकि ये थोड़ा 3D टाइप में दिखे। और यहाँ से मैं इसकी थोड़ी सी साइज़ बढ़ा देता हूँ और उसके बाद में ये डिस्टेंस जो है इसे मैं बिल्कुल कम कर लेता हूँ, डिस्टेंस नहीं चाहिए, ठीक है। और उसकी जो ऑपोसिटी है वो थोड़ी सी कम कर देता हूँ ताकि ये 3D टाइप में दिखे हमें। तो आप देख सकते हैं बहुत शानदार दिख रहा है। आ, मान लीजिए अगर आपको कलर चेंज करना है यहाँ, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए तो ये गाइडेंट फील का जो ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ये बहुत सारे आइटम आ जाएंगे। अब जो चाहे आप कलर चेंज कर सकते हैं। आ, मैं यहाँ पर देखिए कलर चेंज कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से हम कोई सा भी कलर जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके कर लिया। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर भी मैं कोई भी कलर देना चाहूँ इसे तो दे सकता हूँ। जैसे ये कलर ले लिया, ठीक है। अगर मान लो इसे भी थोड़ा सा अपने को लाइट करना है तो ये देख लीजिए, हो गया, ओके कर दिया। और यहाँ से भी ओके कर दिया। अब आप चाहते हैं कि जो ये स्ट्रोक लगा हुआ है ये भी थोड़ा सा अलग हो जाए तो आप सीधा सा यहाँ पर क्लिक कीजिए, ओके कीजिए और यहाँ पर जो आपको स्ट्रोक दिख रहा है उस स्ट्रोक पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप कलर ही कोई कोई सिंगल कलर देना चाहे तो यहाँ से कलर ले लीजिए और यहाँ से आप कोई भी सी कलर दे सकते हैं। मान लीजिए हम लाइट कलर देना चाहे तो ओके कर दीजिए, उसके बाद ओके कर दीजिए। अब देखिए आपको यहाँ पर क्या इफेक्ट आता है। यहाँ से हम यस करना है वापस तो ये प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होने के बाद में आगे चला जाएगा। जिस प्रकार से आप शैडो देना चाहते हैं इसे देख सकते हैं कि ये किस प्रकार से इफेक्ट जो है वो आ रहा है। आप इसे कोई सा भी कलर दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इस बार हम दो काम करेंगे, स्ट्रोक पर क्लिक करेंगे, कलर पर क्लिक करेंगे, गाइडेंट पर क्लिक करेंगे और गाइडेंट कुछ अलग दे देते हैं हम। इस बार मान लीजिए हम ये दे देते हैं और ओके कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से भी ओके कर लेते हैं, लेकिन इसके साथ में इस बार हम नाम भी चेंज करके देख लेते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक किया और इसको हमने हटा दिया। अब हम यहाँ पर photoshop लिखते हैं। photoshop लिखने के बाद में फ्रेंड्स आप राइटिंग भी चेंज करते हैं। पहले अल्फ़ाबेट में था, इस बार हम इसको भी छोटा कर देते हैं। क्या अंतर आता है वो हम में देखना है, ठीक है। हमने उसको photoshop hindi लिख दिया है और देखते हैं क्या अंतर आता है इसके अंदर। हम इसको यहाँ पर आप देख सकते हो, आप किसी भी प्रकार से इसे सेट कर सकते हो। अगर फॉन्ट बदलना चाहे आप यहाँ से, तब भी आप फॉन्ट भी बदल सकते हैं। यहाँ से यस करेंगे हम देखते हैं क्या क्या फ़र्क आता है इसके अंदर, वो ही हमें देखना है कि वास्तव में ऐसा होता है नहीं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बिल्कुल 3D में जो हमने नाम लिखा था वो बिल्कुल चेंज हो रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये दिखाई दे रहा है आपको। आप आराम से देख सकते हैं। मैंने पहले भी बताया था कि बीच में जो एक लेयर थी वो हमारा ये एरो की जो लेफ्ट राइट की थी उसको फटाफट मैंने किया तो वहाँ से कुछ चेंजिंग हो गया था, एक बार की कोई दबी नहीं थी, तो इसलिए ये एडजस्टमेंट अगर आप चाहें तो इसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। ये जो लेयर थी ये थोड़ी सी चेंज थी, यहाँ पर देख सकते हैं ये लेयर कौन सी होगी, यहाँ पर ढूंढना मुश्किल है। अगर आप चाहें तो इसे ढूंढ सकते हैं, यही लेयर है वो। सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्रोल टी कर देते हैं और उसको ऊपर बढ़ा देते हैं हम और ये सेट हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप उसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं या फिर आप दोबारा उसे एडिट कर सकते हैं। मैं इसको चेंज नहीं करूँगा अभी। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि इफेक्ट आ गया है। अगर आप और भी उसमें कुछ करना चाहे तो कर सकते हैं। यहाँ पर आप ग्रुप आप क्लोज कर लीजिए, यहाँ से ग्रुप क्लोज करोगे ये ग्रुप क्लोज हो जाएगा। और बैकग्राउंड का अगर कलर आप चेंज करना चाहे तब भी आप जो है इस पर कर सकते हैं। गाइडेंस फिल कीजिए या फिर आप सॉलिड कलर को एक यूज करना चाहते हैं, सिंगल कलर, तो आप यूज कर सकते हैं। जो चाहे वो कलर आप यूज कर सकते हैं यहाँ पर। और बहुत ही शानदार सा इफेक्ट जो आता है जो 3D लुक के अंदर, उसे आप आराम से क्रिएट कर सकते हैं। इतना करने के बाद फ्रेंड्स इसको सेव करने के लिए आप क्या करेंगे, आप सिंपली फाइल में जाएंगे, सेव एज करेंगे और यहाँ पर ये photoshop PSD लिखा हुआ है, इस PSD में आप इसे सेव कर लीजिए। आप जो चाहे इसे नाम दे दीजिए, मैं इसको photoshop hindi नाम दे देता हूँ और इसको मैं डेस्कटॉप पर सेव कर लेता हूँ। ये डेस्कटॉप है, यहाँ पर सेव कर लेता हूँ। जीरो वन कर देते हैं, photoshop hindi zero one save कर लेते हैं हम इसको। और इस प्रकार से हम लोग हमने PSD में इसको सेव कर लिया। हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर कि ये जो PSD है ये आप देख सकते हैं जो अभी हमने बनाया था, इसको हमने वहाँ पर PSD में सेव कर लिया है। अब हम इसको दोबारा अगर यूज करना चाहें तो फ्रेंड्स आप photoshop के अंदर इसे वापस ओपन कर सकते हैं। बिल्कुल ओपन हो गया। अब फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अगर आप कुछ नाम चेंज करना चाहे तो इस प्रकार से यहाँ पर आप देखिए, आ, ये हो गया। आ, मान लीजिए हम इसको वापस कट करते हैं, वापस जाते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपको ये बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पर छोटा सा बॉक्स दिखेगा यहाँ पर, ठीक है, ये दिख रहा है यहाँ पर ऊपर, इस बॉक्स में आपको क्लिक करना है। डबल डबल क्लिक करेंगे ये बॉक्स आ जाए, ये डायलॉग बॉक्स आएगा, ये ओके करना है और यहाँ से आप नाम जो भी चेंज करना चाहे वो आ, कर सकते हैं। आ, हम इसको लिख देते हैं ट्यूटोरियल, ठीक है। आ, ये हमने इसको photoshop ट्यूटोरियल कर दिया। आ, आप कोई सा भी नाम लिख सकते हैं या फिर हम इसको सिर्फ photoshop ही रहने देते हैं। आ, हिंदी हिंदी जो हमने लिखा था आगे उसको हम हटा देते हैं। आ, देखते हैं क्या इफ़ेक्ट आता है। तो इस प्रकार से ये हो गया। मूव टूल को सेलेक्ट किया, कंट्रोल टी किया और उसके बाद हमने इसको बड़ा कर दिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद में हम इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। फिर यहाँ से कट किया, यस यस किया। हम देखना चाहते हैं कि नाम क्या चेंज हो सकता है दोबारा ओपन करने के बाद में या नहीं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल हो गया है और इस प्रकार से आप एक बार text लिखकर उससे बार-बार आप किसी भी नाम में चेंजिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करेंगे कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए। अगर आप photoshop से रिलेटिव और वीडियो एडिटिंग से रिलेटिव कुछ सीखने की इच्छा रखते हैं तब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जैसे आपकी पसंद। मिलेंगे नए ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।